Hello doston, तो स्वागत है आपका You Tech में। आज की इस video में हम आपको बताने वाले हैं Indian post payment bank से क्रॉसपॉन्डेंट आईडी आप कैसे ले सकते हैं, जिसमें आप बिजनेस क्रॉसपॉन्डेंट आईडी ले सकते हैं। इसमें आप बहुत सारे वर्क कर सकते हैं, जैसे कि आधार कार्ड बनाना हो गया, आधार कार्ड में अपडेट करना हो गया, छोटे बच्चे का आधार कार्ड देख सकते हैं आपको यहाँ पे Aadhaar card for children below five year, ठीक है, मतलब जीरो से लेकर पांच साल के बच्चे का आधार कार्ड भी बना सकते हैं और update mobile number in your Aadhaar card, ठीक है, तो ऐसा आप ये काम कर सकते हैं। इसके बाद भी बहुत सारी सर्विस मिलती है, एक ही यही सर्विस नहीं मिलती है, यहाँ पे बैंकिंग भी सर्विस मिल जाती है, जहां से आप Indian post payment bank में अकाउंट भी खोल सकते हैं और भी बहुत सारे वर्क मिल जाते हैं। पूरी जानकारी इस video के madhyam से देने वाले, तो video में लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप किसी भी कस्टमर का अकाउंट खोल सकते हैं Indian post payment bank में, और इसके बाद ये ईजी वे है, बहुत ही आसान तरीके से खोल सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको बताएंगे कि क्या क्या सर्विस आपको मिलने वाली है। तो हम Indian post payment bank यहाँ पे कस्टमर पे क्लिक करते हैं, ippb कस्टमर। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको ये doorstep banking service request form, ठीक है, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि ये जो सर्विस है ये कौन-कौन सी सर्विस अभी फिलहाल में Indian post payment bank में मिल रही है, ठीक है। तो यहाँ पे कैश विड्रॉल का काम कर सकते हैं, डिपॉजिट का काम कर सकते हैं Indian post payment bank में अगर आपका अकाउंट है तो, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे केवाईसी का भी काम कर सकते हैं, जैसे कि अगर आप बैंकिंग का आईडी खोले हैं तो केवाईसी का भी आप यहाँ पे काम कर सकते हैं। उसके बाद आधार सीडिंग का काम कर सकते हैं, फंड ट्रांसफर का काम कर सकते हैं, री केवाईसी का काम कर सकते हैं, mobile number and email ID update कर सकते हैं अकाउंट में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्यूआर कार्ड भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। एक खास बात यह भी है कि जिस भी कस्टमर का आप अकाउंट खोलते हैं, ठीक है, उस कस्टमर को एटीएम कार्ड भी मिलता है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं बिजली बिल पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे भीम यूटीआई यूपीआई का काम कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे two wheeler four wheeler insurance भी कर सकते हैं, हेल्थ इंश्योरेंस भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको आधार में मोबाइल नंबर अपडेट का भी ऑप्शन मिल जाता है और छोटे बच्चे का आधार कार्ड भी आप बना सकते हैं, ठीक है। तो जो जो सर्विस चाहिए उस पर आप क्लिक भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको आईडी लेने के लिए सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको जानना जरूरी है कि किन किन लोगों को ये आईडी मिलेगी और कैसे मिलेगी। तो दोस्तों ये आईडी उन लोगों को मिलने वाली है जिनके पास छोटी मोटी दुकान होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आवेदक के पास छोटा मोटा दुकान या साइबर कैफ होनी चाहिए। इसके बाद ग्रामीण या शहरी क्षेत्र स्थिति, ठीक है, कहीं भी आपका ये दुकान होगा तो चलेगा, ठीक है। कहीं भी अगर आपका गांव में भी दुकान है या शहर में भी दुकान है तभी आप यहाँ पे Indian post payment bank का अकाउंट आप ले सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपके पास आठवीं या दसवीं का सर्टिफिकेट होनी चाहिए, पास आउट होनी चाहिए, अठारह साल से ज्यादा आपका एज होनी चाहिए, बैंक अकाउंट नंबर आपके पास रहना चाहिए, किसी भी बैंक का बैंक अकाउंट नंबर है कोई भी दिक्कत नहीं है। डाक कर्मचारियों की मदद करने वाले फैमिली के मेंबर पात्र नहीं है। यहाँ पे दिया गया है कि अगर आप डाक कर्मचारी का कोई भी मतलब रिलेशन में है तो आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा, ठीक है। आपके पास कोई भी बिजनेस जिससे आपकी अच्छी खासी आमदनी या छोटी मोटी आमदनी आती हो, वैसा कोई बिजनेस आपके पास होना चाहिए, तभी आप खोल सकते हैं। तो इसमें आप अगर दुकान घर से भी खोलना चाहते हैं तो खोल सकते हैं। यहाँ पे आपके पास डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए, तो आधार कार्ड चाहिए, पैन कार्ड चाहिए, राशन कार्ड चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी बिल चाहिए, पुलिस वेरिफिकेशन मतलब कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको चाहिए। उसके बाद यहाँ पे पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए, इसके बाद ईमेल आईडी होनी चाहिए, मोबाइल नंबर होनी चाहिए, एड्रेस प्रूफ होना चाहिए, ठीक है। एड्रेस प्रूफ में आप आधार कार्ड भी दे सकते हैं, ठीक है। तो ये सभी डॉक्यूमेंट आपके पास होनी चाहिए और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होनी चाहिए, तभी जाके आपको ये आईडी मिलती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और ये आपको अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने का दोस्तों फॉर्म आपको लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, डायरेक्ट आप यहाँ पे आएंगे और ये फॉर्म डाउनलोड कर लेंगे। ये इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक की आपको यहाँ पे फॉर्म है, जहां से BC ID आप ले सकते हैं। इसको BC ID बोला जाता है, जो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक की तरफ से मिलता है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं न्यू कस्टमर भी ले सकते हैं और पुराने कस्टमर जिनका आईडी बंद भी हो चुका है वो भी यहां से फिर से चालू करवा सकते हैं। आपको एक पासपोर्ट साइज फोटो देना होगा, बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट एप्लीकेशन फॉर्म है ये। इसके बाद यहाँ पे आपको नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या-क्या आपको फॉर्म भरना है। इससे पहले एक बात है दोस्तों बता दें, ये जो भी सर्विस आपको मिलने वाली है वो धीरे-धीरे भी करके मिल सकती है। जैसे कि पहले आपको एपीएस का काम मिल जाएगा, उसके बाद धीरे-धीरे जैसा आप अच्छा वर्क करेंगे तो अच्छा काम आपको मिलते रहेगा। जैसे कि आपको डायरेक्ट Aadhar seva Kendra नहीं मिलती है, धीरे-धीरे करके मिलती रहती है, ठीक है। तो या आपको Aadhar seva Kendra भी आगे चल के मिल जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है। तो यहाँ पे आप अपना नाम, कॉन्टैक्ट नंबर, एड्रेस, ठीक है, ये सब आपको डालना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर आपको देना ही पड़ेगा। अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर अगर आपके पास है तो ठीक है, नहीं तो कोई भी मोबाइल नंबर घर का भी दे सकते हैं, ठीक है। आपको पिन कोड जो देना है वो नियरेस्ट आपके जो भी नियरेस्ट मतलब जो आपका इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक का होगा वहां का दे सकते हैं। पैन कार्ड, ईमेल आईडी और यहाँ पे मोबाइल नंबर, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं आपको यहाँ पे longitude और latitude पूछा जाता है, ठीक है। longitude latitude क्या है, ठीक है, ये आपको जानना जरूरी है। तो आप जहां रहते हैं वहां का longitude आपको यहां पे एड्रेस आपको फाउंड कर लेना, दे, देख लेना है कि आपका एड्रेस कौन सा है। ये सिर्फ हम डेमो के लिए बता रहे हैं। अगर आपको यहां पे जैसे कि आपका जहां भी घर है, जहां भी आपका जो भी सिटी है वो आप यहां पे डालेंगे यहां पे प्लेस नेम में, और इसके बाद फाइंड करेंगे। उसके बाद longitude latitude आपके सामने शो हो जाता है, जो आपको फॉर्म में भरना पड़ता है, ठीक है। तो एग्जैक्ट आप longitude latitude यहाँ पे डाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे पापा का नाम आपको डालना होगा, जिसमें फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और मिडिल नेम, ठीक है। तो ये आपको डालना जरूरी है। उसके बाद मम्मी का नाम डाल देंगे। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पे अपना दे देंगे। नेशनलिटी में आप इंडियन डालेंगे। उसके बाद जेंडर डाल देना है, मेल और फीमेल जो भी आपका है। उसके बाद यहाँ पे आपको फोटो आईडी प्रूफ, ठीक है, मतलब आपका जिसमें फोटो रहेगा वो आईडी प्रूफ आपके पास होना चाहिए, जिससे आप यहाँ पे देख सकते हैं passport, driving licence, Electric electric election voter ID card, उसके बाद यहाँ पे इनकम टैक्स मतलब कि आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, बहुत सारे जो भी सर्टिफिकेट है वो आपके पास होनी चाहिए, कोई एक ही सर्टिफिकेट, ठीक है। उसके बाद प्रूफ में भी आप आधार कार्ड दे सकते हैं, ठीक है, या वोटर आईडी कार्ड, दोनों में आपका एड्रेस रहता है वो दे सकते हैं। बैंक डिटेल्स की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आपको ब्रांच का नाम डालना होगा, उसके बाद आईएफएससी कोड डालनी पड़ेगी। यहाँ पे आपको अकाउंट नेम, जैसे कि आपका आपके बैंक अकाउंट में क्या नाम है वो जो सही सही नाम होगा वही नाम आप यहाँ पे डालेंगे। इसके बाद यहाँ पे सेविंग अकाउंट है या करेंट अकाउंट है ये आपको बताना होगा, अकाउंट नंबर आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट डिक्लेरेशन फॉर्म आपको यहाँ पे भरना पड़ेगा, जैसे कि यहाँ पे आप जो डालेंगे इसके बाद यहाँ पे अपना साइन तो करेंगे ही करेंगे, उसके बाद दुकान का मोहर भी आपका होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे आपको डेट और प्लेस डाल देनी होगी और जो जो आपके पास डॉक्यूमेंट यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, मैंने पहले ही डॉक्यूमेंट के बारे में बता दिया है, जैसे कि आपके पास Aadhaar card, PAN card, driving licence, ration card, कोई भी एक डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए, तभी आप यहाँ पे बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट फॉर्म को भर सकते हैं, BC ID ले सकते हैं इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक से, जहाँ पे आपको बहुत अच्छी खासी सर्विस मिलती रहती है और उस सर्विस का आप यूज भी कर सकते हैं। और उस सर्विस के माध्यम से यहाँ पे दोस्तों एक चीजें दी गई है कि आपको जमा कहाँ करना है, ठीक है। जमा करने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, डायरेक्ट आप इस साइट पे आएंगे, यहाँ पे आने के बाद ब्रांच ऑफिस आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे ब्रांच ऑफिस जो है पूरे इंडिया में 650 ब्रांच है जो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक की है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आपको स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका स्टेट है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपके पास यहाँ पे सर्कल देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपको ब्रांच नेम देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे ब्रांच एड्रेस देखने को मिल जाएगा, ब्रांच हेड नेम जहाँ पे आपको जमा करना है वो आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आपको ईमेल आईडी भी देखने को मिल जाता है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे ईमेल आईडी पे भी आप भेज सकते हैं, जैसे कि आपका यहाँ से दूर है, ठीक है, आपके घर से पोस्ट ऑफिस दूर है, तो आप यहाँ से डायरेक्ट आप ईमेल आईडी पे भी भेज सकते हैं। जो ईमेल आईडी दिया गया है वहां पे भी आप पीडीएफ बना के भी भेज सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे भी आपको ये भी ऑप्शन मिल जाता है। तो आपका कुछ दिन के बाद या दो दिन पाँच दिन के अंदर में आपको कॉल आ जाता है, उसके बाद आपको आईडी प्रोवाइड कर दी जाती है, ठीक है। तो ऐसे ही आईडी मिलता है। ये ऑफलाइन फॉर्म मैंने इसलिए बताया, ऑनलाइन में बहुत सारे हमारे भाई का नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस नहीं खुल रहा था, ठीक है, जैसे कि उनको ऑप्शन नहीं आ रहा था ऑनलाइन में, तो ऑफलाइन के माध्यम से आप डायरेक्ट जमा कर सकते हैं। आपको यहाँ पे पूरी जानकारी मैंने देने की कोशिश किया कि अगर आपका नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस नहीं खुल रहा है, ठीक है, नहीं मिल रहा है, तो आपको ऑप्शन में, तो आप यहाँ से ऑफलाइन फॉर्म जमा कर सकते हैं। ये BC इनरोलमेंट आईडी मतलब यहाँ से फॉर्म जमा करके डाउनलोड करके और यहाँ पे भर के आप nearest Indian post payment bank जो है जहाँ पे आपको BC ID मिलता है वहाँ पे जाके जानकारी ले सकते हैं, और वहाँ पे मैंने बताया है सर्कल में, वहाँ पे भी जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो पूरी जानकारी मैंने देने की कोशिश किया कि आपको अगर इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक की तरफ से जो आईडी मिलता है वो आईडी कैसे लेंगे, बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट आईडी, तो ये आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाती है, कोई भी चार्ज आपको देने की जरूरत यहाँ पे नहीं है। चलिए दोस्तों यही बताना था इस video में। वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले video में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।